एसक्यूएल सर्वर में हम सेलेक्ट क्यूरी के बारे में जानेंगे कि data मुझे देखना है या Excel में इंपोर्ट करना है या पावर बीआई में इंपोर्ट करना है या एक्सेस में इंपोर्ट करना है और एक पर्टिकुलर कंडीशंस के बिहाफ पे स्टोर करना है तो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ हम न्यू क्यूरी पे क्लिक करते हैं। न्यू क्यूरी पे क्लिक करने के बाद इस तरह का व्हाइट स्क्रीन आ जाता है। यहाँ हम लिखते हैं सेलेक्ट। अब मुझे ओवरऑल data चाहिए, सारे कॉलम चाहिए, इसलिए मैं स्टार लगाते हैं और यहाँ लिखते हैं फ्रॉम अपना टेबल नेम, जैसे कि डीटी है तो डीटी लिख दिया अपना टेबल नेम। अब इसको एग्जीक्यूट कीजिए तो यहाँ देखिए सारा data आ गया। लेकिन मुझे सारा data नहीं चाहिए, मुझे वो data चाहिए, सिंपल सा वो data चाहिए जो जोन में हमारा साउथ का है। तो यहाँ मुझे वेयर कमांड लगाना होगा कि वेयर जोन इक्वल टू हमने यहाँ पे दे दिया इन्वर्टर कमांड साउथ, साउथ किया एंड मैं इसको रन करता हूँ। रन करते ही सारे साउथ वाला data आ गए। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं क्वांटिटी के हिसाब से अपने data को शॉर्ट करूँ, तो यहाँ पे लिखूंगा मैं ऑर्डर बाय क्वांटिटी और ए एस सी, और इसको मैं करूँगा यहाँ से रन। रन करते ही देखिए ये आपका इसके हिसाब से रन हो गया। अब इसका यूज हम डायरेक्ट एसक्यूएल में भी करते हैं, पावर बीआई में भी करते हैं। हमारा एक power BI plus SQL query का एक कोर्स है जो कि Monday to Friday one hour चलती है और एक ग्रुप क्लासेज होती है, थर्टी फाइव डेज के आसपास इसकी ड्यूरेशंस हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं तो मुझे कॉल कीजिए, हमारे नए बैच स्टार्ट होने वाले हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं। या इसकी रिकॉर्डेड वीडियो चाहिए तो आप मेरे ऐप को डाउनलोड करें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मेरे ऐप का लिंक दिया होगा। Thank you.